Hello everyone, you are watching serial Siyapaa. फटाफट से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अब तक नहीं किया है। वेल, दारजी इन दिनों Sahiba के काफ़ी ज़्यादा खिलाफ नज़र आ रहे हैं, उससे नाराज़ नज़र आ रहे हैं, जिसका नतीजा ये है कि Sahiba और अंगद के बीच में भी एक अनचाही, एक अनजानी सी टेंशन बरकरार है। शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि किस कदर यहाँ पर Sahiba पर झूठे इल्ज़ाम लगाते हुए ये प्रूफ कर दिया जाएगा कि Sahiba ने ही police complaint की है दारजी के खिलाफ और इसीलिए दारजी को पुलिस यहाँ पर अरेस्ट करने के लिए पहुँच जाएगी बरार मेंशन। जी हाँ, शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखने वाले हैं कि हरकत तो होगी किसी और की, लेकिन बेचारी फंस जाएगी Sahiba अपने ही घर में अपनों के बीच, और वो रिश्तों के इक्वेशन में इस तरह बिगड़े हुए रिश्तों के इक्वेशन में ऐसे फंसती हुई नज़र आएगी जिसे संभाले वो संभाल नहीं पाएगी। शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि Sahiba का देर से आना, Sahiba का घर वालों के खिलाफ पढ़ना, Sahiba का अपने मन मुताबिक काम करना, ये घर वालों को तो क्या किसी को भी पसंद नहीं आ रहा है। बस इसीलिए हर कोई मौका ढूंढता रहता है कि कब Sahiba से अनजाने में कोई गलती हो और सब लोग उस गलती की जिम्मेदारी Sahiba के सर पर ला करके टांग दें। यहाँ पर इस बार भी आपको ऐसा ही होते हुए नजर आएगा, जिसमें Sahiba के एक बार फिर से मुश्किलें बढ़ने वाली है। Sahiba की ज़िंदगी में आने वाला है एक बार फिर से तूफान, और यहाँ पर Sahiba के ऊपर लगने वाला है एक गंभीर इल्ज़ाम। इल्ज़ाम ये होगा कि Sahiba ने मीडिया में एक वीडियो जारी किया है जिसमें उसने अपने ही घर के बड़ों की इज्जत उछाली है। यहाँ पर वीडियो में निकलकर सामने आई है ये ख़ास बात कि Sahiba ने दारजी यानी कि अंगद के दादाजी जिनका नाम है अकाल, उनके खिलाफ स्टेटमेंट दी है, police complaint की है और कहा है ये बात कि घर में कोई भी बेटियों को अपनी मर्जी से ना पढ़ने दिया जाता है और ना ही उन्हें घर के बाहर निकलकर काम करने दिया जाता है, जिसका नतीजा ये है कि मैं पूरे होश आवाज़ में कंप्लेन कर रही हूँ कि इनको कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। अब असर ये होगा इस खबर का कि पुलिस घर पर पहुंच जाएगी बरार्स के, और लाख समझाने पर भी वो इस वीडियो को ही फुल प्रूफ स्टेटमेंट मानेगी Sahiba का, और वो दारजी को अकॉर्डिंग टू सोर्सेस की माने तो दारजी को पकड़ कर के ले जाने वाले हैं पुलिस स्टेशन और डाल देने वाले हैं हवालात में, जिसे देखकर अंगद का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाएगा और वो अंगद जो Sahiba के सपोर्ट में खड़ा था वही उसके खिलाफ नज़र आएगा, क्योंकि दारजी को jail हो जाना बहुत बड़ी बात है और ऊपर से Sahiba ने ये किया है तो अंगद बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होगा। अब ऐसे में देखना होगा काफ़ी दिलचस्प कि अगर वाकई में Sahiba के इस स्टेटमेंट के चलते दारजी को jail हो गई है तो अब अंगद क्या करेगा। वेल, ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।